तेन राज्य, चार रिपोर्टर ये वाकई में क्या इस गाओं के अंदर चुड़ेले मौजूद हैं? इस तरीके से गाओं में दैश्ट का महौल है तेन राज्य, चार रिपोर्टर और चोटी काटने वाली चुड़ेल का पूरा सच ABP News की बड़ी परताल सची घटना में आज कहानी उस खौफ की जिसे मैंने बेहत करीब से महसूस किया है आज जब मैं घर से ओफिस आ रही थी उसी बक मेरी एक सहीली ने मेरी एक चोटी देखकर कहा शगुन संभल कर जाना सुना है दिल्ली और आसपास के इलाकों में महिलाओ की चोटी काटने बाला शैतान घुम रहा है मेरी सहीली जिस खत्रे से मुझे आगा कर रही थी मैं उस खत्रे से अच्छी तरह से वाकिफ हूँ मैं जानती हूँ कोई है जो महिलाओ की चोटी काट कर लोगों को दहशत से भर रहा है लेकिन यकीन मानिए वो कोई भूत प्रेत या चुडेल नहीं है इनका कोई अस्तित्व नहीं है और इसलिए मैं दावे के साथ कह रही हूँ ये किसी सिर्फ है या बदमाश की ही कारस्तानी है लेकिन वो कौन है ये एक रहस्य है ऐसा रहस्य जो दिनों दिन गहराता जा रहा है आधी रात के बाद अंधेरी कलियों में एबी पी न्यूज की टीम यूबी में किसने फैलाई दह्शाथ और मेरे ठीक पीछे ये गाओं है तो आईए चलते हैं इस गाओं के अंदर और जानते हैं कि वाकई में क्या इस गाओं के अंदर चुड़ेले मौजूद है अर्याना में खौफ के पीछे कौन इसका सच पूरा क्या है ये भी सामने निकल के नहीं आया लेकिन लोगों के मन में ऐसा डर वैठा है कि लोग रातों को भी अपना जो सब कुछ फुरी सुरक्षा है घरों की वो देखते रहते हैं दिल्ली वालों के डर करहसे वो आज हुमाए हैं रात सौड़े बारा बजे इस बात की परताल करने के लिए कि गाउं क्या क्या हाल है चोटी काटने वाली चुडैल का पूरा सच ABP News की बड़ी परताल कोई महला दिल्ली की है कोई हर्याना की तो कोई यूपी की वो एक दूसरे को जानते तक नहीं है उन महलाओं का आपस में कोई रिष्टा नहीं है लेकिन उनके डर की कहानी एक जैसी है उनकी कहानी में डर है चोटी कटने का डर है किसी गुमनाम साई का क्या है उस डर का पूरा सच देखें ABP News की बड़ी परताल देश के इन तीन राज्यों से एक के बाद एक सामने आ रही है महिलाओं की चोटी काटे जाने की घटना है इन तीनों राज्यों के अलग-अलग इलाकों में एक तरजन से ज्यादा महिलाएं सुना चुकी है रहस्मय धंग से चोटी कटने के किस्से अरे बचे हैं घर में तो डर रहे हैं कि चोटी कट जाएगी वो सिर में चदर बांद के डेटते हैं चोटी काटने वाली चुडेल के किस्से बया करने वाली सभी महिलाओं के डर की कहानी तकरीबन एक जैसी है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कैमरा पर आप बीती सुना रही कोई महिला यूपी के किसी गाओं की रहने वाली है या दिल्ली की या फिर वो दिल्ली से सड़े गुरुग्राम जैसे बड़े शहर में रहती है जहां जहां महिलाओं की चोटी कटने की घटना हुई है वहां गलियों में खौफ और दहशत का कबजा है जिन लोगों ने इस डर को महसूस किया है वो पुरी तरह सदमे में है चोटी काटने वाली चोडेल का पूरा सच जानने के लिए ABP News की कई टीमें एक साथ निकली हमारे समवाद दाता रक्षित सिंग रात के समय मतुरा के सफर पर निकले दिल्ली से तकरीबन 180 किलोमीटर का लंबा रास्ता तै करके रक्षित सिंग उस गाउं में पहुँचे जहां एक महिला प्रेमवती ने चोटी कटने की आपपीती सुनाई थी मतुरा के नगला शीशराम गाउं में जब ABP News की टीम पहुँची तो वक्त हुआ था रात के तकरीबन साड़े बारह बजे दिल्ली राजिस्थान और हर्याना के बाद अब उत्तरदेश के गाउं में भी फैला है चोड़ैलों का आतंक क्या वाकई में गाउं के अंदर चोड़ैले मौजूद हैं जो महिलाओं की चोटिया रात को काट कर ले जाती हैं यही तपतीश करने के लिए एबीपी नियूस पहुचा है उत्तरदेश के मत्रा जिले के नगला सीसराम गाउं में और मेरे ठीक पीछे ये गाउं है तो आईए चलते हैं इस गाउं के अंदर और जानते हैं के वाकई में क्या इस गाउं के अंदर चुड़ैले मौजूद ह आधी रात के वक्त गाउं की गलियों में सन्नाटा पसरा हुआ था लोग नींद के आगोश में थे हमारी टीम को गाउं में देख कर लोगों की नींद तूट गई हम यहां बुजर्ग महिला प्रेमवती से बातचीत करने पहुचे थे जिन्होंने चोटी काटने वाली चु लटकाया गया है और महिलाओं की बाजू पर यह तावीज क्यों बांधे गए हैं यह हम आपको बताएंगे लेकिन पहले बुजर्ग महिला प्रेमवती की आप भीती सुन लेते हैं प्रेमवती और इनके पूरे परिवार का दावा है कि प्रेमवती सो रही थी तभी एक साय ने आकर उनके बाल काट दिये प्रेमवती का परिवार बेहट डरा हुआ है उनके पती ने तो पतनी की कटी हुई चोटी को अब तक समाल कर रखा है वजह कुछ भी समझ लीजे आप चाहें तो इसे प्रेमवती के साथ हुई इस खौफना घटना का सुबूत भी मान सकते हैं पूरा परिवार इस घटना से इतना डर गया कि प्रेमवती के पती को तांत्रिक की शरण में पहुँचना पड़ा घर पर ही एक तांत्रिक को बुलाया गया और अनुष्ठान हुआ और फिर तांत्रिक के कहने पर ही घर के दर्वाजे पर प्यास को बांदिया गया साथ ही घर की सभी महिलाओं की बाजू पर तंत्र मंत्र का ताबीज बांदिया। हिल्ली और यूपी की तरहां हर्याना में भी काई महिलाओं ने रहस्मे हालत में चोटी कटने की शिकायत की है। मर्दों के साथ साथ औरते भी रात भर जाग कर पहरा दे रही है ये तस्वीरे गुरुगराम के उसी इलाके की है जहां पिछले दो दिन में चोटी काटने की पांच घटनाय हो चुकी है चोटी काटने की घटनाओं के बाद पूरे इलाके के लोग खुद ही पहरेदारी करने लगे हैं लोगों में ऐसा डर इन तस्वीरों की वजह से बैठा हुआ है गुरु ग्राम की रहने वाली इस लड़की और इस महिला ने दावा किया था कि किसी साय ने उनके बाल काट दिये इन दोनों ने भी दहशत की वही कहानी सुनाई थी कि तेज सिर दर्द के बाद सत्मे से वो पहोश हो गई ममी ने पानी का किंचा मारा आँखों में अप जब कतल की आवाज आ उस वक्त आप होश में थी? क्या हुआ था आपको? महिलाओं में डर ऐसा है कि वो रात को सिर पर कपड़ा बांद कर सो रही है कहा जा रहा है कि हरियाना में अभी तक चोटी काटने वाली सबसे ज्यादा घटनाई हुई है तकरीबन 17 महिलाओं ने अपनी आप बीती सुनाई है इन कहानियों की हकीकत जानने के लिए गुरू ग्राम में इस बड़ी परताल पर ABP न्यूस की एक और टीम निकली हमारे समबाददाता गौर श्रिवास्तव गुरू ग्राम के भीम खेड़ी गाओं पहुंचे देश की राजधानी सिर्फ दिल्ली ही नहीं उससे सटे हरियाना के गाओं में भी चोटी काटने वाले की अफवा बुरी तरीके से फैली वी है और यहीं नहीं कोच जगाँ पर जो है गाओं में चोटी काटने की गट्नाएं भी सामने आई है लेकिन इससका संच पूरा क्या है यह भी सामने निकलके नहीं आया है लेकिन लोगों के मन में ऐसा डर वैठा है कि लोग रातों को भी अपना जो पूरी सुरक्षा है घरों की वो देखते रहते हैं इस वक्त हम हरियाणा के गुड़गाओं में हैं और गुड़गाओं का ये खेड़ी गाओं है और यहां पर जो लोग मौजूद है इनलों के मन में अभी भी भय है क्योंकि यहां पर तीन से चार घटनाएं लगभग चोटी काटन की कई घटनाएं हो चुकी हैं जब हमारी टीम यहां पहुंची तो गाओं के कई लोग जाकते हुए मिले इलाके की बुजूर्ग महिला ने कहा कि अब तो घर के अंदर भी डर लगता है वही गाओं के कुछ लोग इस देहशत के पीछे पांगलादेशी लुटेरों के गैं काओं सचमुच हो रही हैं यह कोई अफ़वा नहीं है के बंगलादेश से थोड़े हुए आदमी हां तांतरिक अच्छा है ऐसा बताय जा रहा है कि बंगलादेशी थोड़े हुए तांतरिक है जितने मूह उतनी बाते सब की अपनी अपनी थियरी है किसी ने सुना की वक्ते ही घायब हो जाता है इस डर की वजह से ये लोग सुभा होने तक सोते ही नहीं हैं और कोशिश करते हैं के नजर रखें इस परताल के दौरान हमारी टीम ने आधी रात के बाद गुरू ग्राम से सटे नू के ताउडू इलाके के कई गाउं का जाइजा लिया हर्याना के नू जिले के थाना तावडू के इलाके में हैं और हमने यहाँ पर तीन से चार गाउं की परताल की यहाँ पर पिछले दस दिनों में करीब दस से बारा घटनाय महिलाओं के बाल काटने की उनकी चोटी काटने की आई थी जिसमें इस घटना के बाद वो की जगता नहीं मिला इस वक्त रात के तक्रीबन आप देख सकते हैं धाई से ज्यादा का वक्त हो गया है और अभी जो माहौल है अभी वो काफी शांत पूंड बना हुआ है जिस तरह की घटनाय लगातार आ रही थी उसको देखते वे काफी मुस्तैदी की गई और उसके ब जिस वक्त हमारी टीम यूपी में परताल कर रही थी ठीक उसी वक्त दिल्ली में एक गाउ में मौजूद थे एबी पी न्यूस समवादाता अंकित गुपता ये वही गाउ हैं जहां तीन महिलाओं ने चोटी काटने की आप बीती सुना कर सब को चौका दिया था अब उस ग काटने वाली चुडेल की दहशत का पूरा सच सामने लाने के लिए अंकित आधी रात के वक्त छावला इलाके में पहुँचे हैं गाउं कांगन हेडी में ये वो गाउ है जो की दिल्ली और हर्याना बॉर्डर से सटा हुआ है लेकिन पिछले कुछ दिनों से ये सुर्खिय में है वजहा कि इस गाउं में तीन महिलाओं की चोटी कड़ गई हर्याना बॉर्डर के पास दिल्ली के कंगन हेडी गाउं में जब एबी पी नियूस की टीम पहुँची तो हमारे कैमरा में दो चीजे कैद हुई रात दो बजे तक कुछ लोग गलियों में पहरा दे रहे हाला कि उनके हाथ में डंडे नहीं थे दूसरी बात जो गौर करने लायक दिखी वो ये कि घरों के बाहर नीमबू और नीम की पत्यां लटकी हुई थी इन नीमबू और पत्यों को देखकर लग रहा था कि ये हाल ही में लटकाई गई है आधि रात का वक्त है गाओं में सन्नाठा पसरा हुआ है लेकिन एक चीज़ जो बार-बार ध्यान आगार्शित कर रही है वो है कि कमवेश हर घर के बाहर कुछ इस तरीके से नीमबू प्याज लटके हुए है नीबू प्याज नहीं है तो नीम के पत्ते कुछ इस तरीके से घरों के बाहर लटके हुए है देख सकते हैं इसमें लहसन भी है नीबू भी है प्याज भी है नीम के पत्ते भी है गाओं के लोगों ने हमें बताया कि यहाँ पर जब से चोटी काटे जाने की घटना हुई है तब से महिलाओं में दहशत है लोग दस बजे के बाद घर से बाहर नहीं निकलते और पुलिस नहीं आ रही है इसलिए खुद ही पहरा देना पड़ रहा है अफवा के पाव नहीं होते अफवा हवा के साथ उरती है जुबान के जरीए सफर करती है यही वज़ा है कि चोटी कटने की कहानिया धीरे धीरे एक राज़े से दूसरे राज़े तक पहुच रही है ऐसे में हमारी यह गुजारिश है कि आप ऐसी अफवाओ को फैलने से रोके आपकी यह कोशिश दहशत फैलने से रोक सकती है सची घटना में आज बस इतना ही मैं कल फिर आऊंगी आपके शहर की कुछ और सची घटनाए लेकर तब तक देखते रहे एबीपी निउस यह एबीपी निउस आपको रखे आगे